किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूँ आपका दोस्त रामलाल धाकड़ और स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल स्मार्ट एग्रीकल्चर में। इस वीडियो में हम 2023 के लिए सोयाबीन की एक जोरदार वैरायटी के बारे में बात करेंगे। किसान भाइयों, अगर हमें सोयाबीन का भविष्य बचाना है तो अब हमें सोयाबीन की नई और उन्नत किस्मों को लगाना पड़ेगा। लेकिन अभी भी मध्य प्रदेश के ज़्यादातर क्षेत्रों में जे एस पिचानवे साठ और जे एस बीस चौंतीस सोयाबीन की खेती की जाती है। लेकिन अब इन वैरायटियों में कीट और रोगों का काफ़ी अधिक अटैक होने लग गया है, जिसकी वजह से इन वैरायटियों का उत्पादन बहुत ही कम मिलता है और कई किसान भाई अब सोयाबीन की खेती को घाटे का सौदा समझने लग गए हैं और सोयाबीन की जगह पर धान की खेती में दिलचस्पी दिखा रहे हैं। लेकिन मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि अगर आप इस समय पर सोयाबीन की नई और उन्नत किस्मों को लगाते हैं और खेती सिस्टमेटिक तरीके से करते हैं तो आप अभी भी सोयाबीन का बेहतरीन उत्पादन प्राप्त कर सकते हो। तो इसी कड़ी में आज हम सोयाबीन की एक ऐसी वैरायटी के बारे में चर्चा करेंगे जो मात्र 90 दिनों में पककर तैयार हो जाती है और उस वैरायटी की कीट और रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत अच्छी है, जिसकी वजह से उस वैरायटी का उत्पादन भी बहुत अधिक निकलता है। तो उस वैरायटी का क्या नाम है और उस वैरायटी की कौन-कौन सी विशेषताएँ हैं, इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए। और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे देखिए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में जो घंटी का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, अब अगर उस वैरायटी के बारे में बात करें तो उस वैरायटी का नाम है ब्लैक बोल्ड। इस वैरायटी का दाना बड़े और बोल्ड होता है और दाने पर काले रंग की नाभि होती है, जिसकी वजह से इस वैरायटी का नाम ब्लैक बोल्ड पड़ गया। अगर इस वैरायटी की विशेषताओं के बारे में बात करें तो यह वैरायटी 90 दिनों में पककर तैयार हो जाती है। मतलब कि आप जे एस पिचानवे साठ और जे एस बीस चौंतीस सोयाबीन की जगह पर इस वैरायटी को लगा सकते हो। और इस वैरायटी की सबसे अच्छी विशेषता यह है कि इस वैरायटी में पीला मोज़ेक और स्टेम फ्लाई का बिल्कुल भी अटैक नहीं होता है। किसान भाइयों, पिछले दो सालों से हमारे मध्य प्रदेश में पीला मोज़ेक वायरस और स्टेम फ्लाई की वजह से काफ़ी अधिक नुकसान होता है, लेकिन ब्लैक बोल्ड एक ऐसी वैरायटी है जिस वैरायटी में पीला मोज़ेक और स्टेम फ्लाई का अटैक नहीं होता है। और आपको वीडियो में जो सोयाबीन के पौधे दिखाई दे रहे हैं, ये वैरायटी ब्लैक बोल्ड है। अगर इस वैरायटी की पहचान के बारे में बात करें तो इस वैरायटी में बैंगनी रंग के फूल आते हैं और इस वैरायटी की फलियां चिकनी होती हैं और ज़्यादातर फलियां तीन दानों की होती हैं। और किसान भाइयों, इस वैरायटी में पकने के बाद फलियां चटकने की समस्या नहीं आती है।
तथा इस वैरायटी की फलियों का छिलका मोटा होता है, जिससे फलियाँ सड़ती नहीं। इसके अलावा यह वैरायटी फफूंद जनित बीमारियों जैसे कि पोड ब्लास्ट, एंथ्राक्नोज और सर्कोस्पेरा के प्रति भी अच्छी प्रतिरोधक क्षमता रखती हैं। किसान भाइयों, जो पुरानी वैरायटियां हैं जैसे कि बीस चौंतीस पचानवे साठ, उन वैरायटियों में फूल बहुत ही अच्छे आते हैं और फलियां भी अच्छी बन जाती हैं, लेकिन अंत में उन वैरायटियों में pod blast, Rhizoctonia, aerial blight और एंथ्राक्नोज का काफ़ी अधिक अटैक हो जाता है, जिसकी वजह से फलियों में दाना नहीं बन पाता है। लेकिन यह जो ब्लैक बोल्ड वैरायटी है, इस वैरायटी में इस प्रकार की कोई भी समस्या नहीं आएगी, जिसकी वजह से सभी फलियों में अच्छी तरीके से दाना बनेगा और सोयाबीन का उत्पादन भी अधिक निकलेगा। अंत में अगर बात करें कि इस वैरायटी की उत्पादन क्षमता कितनी है, तो किसान भाइयों, आप इस वैरायटी की खेती अगर उन्नत तरीके से करते हैं, 16 इंच पर इसकी बुआई करते हैं और समय-समय पर दवाओं का स्प्रे करते हैं, तो आप एक बीघे में पाँच क्विंटल, एक एकड़ में दस क्विंटल और एक हेक्टेयर में पच्चीस क्विंटल या उससे भी अधिक उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। अगर बात करें कि इस वैरायटी का बीज कहां पर मिल सकता है, तो मध्य प्रदेश के कई किसान भाइयों ने पिछले दो सालों से इस वैरायटी को अपनाया है और अच्छा उत्पादन प्राप्त किया है। तो मध्य प्रदेश के कई किसानों के पास में आपको इस वैरायटी का बीज मिल जाएगा। तो आपको सोयाबीन की ये वैरायटी कैसी लगी, इसके बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके अवश्य बताइए। चले मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।